दुर्भाग्य के रत पर सवार कर्ण अर्जुन को जीतने निकल पड़ा था आखिर अर्जुन कर्ण द्वारा माता कुंती को दिये वचन की सीमा से बाहर जो खड़ा था अपने लक्षे को साथते हुए अर्जुन ने तो मात्र चिडिया की आँख देखी थी परन्तु कर्ण को सामने खड़े अर्जुन में एक कटर प्रती दुंद्वी एक पुराना शत्रु नजर आ रहा था लक्षे बड़ा था और उससे बड़ा था कर्ण का मनोबल परन्तु दुर्भाग्य ने कर्ण का यहां भी पीछा नहीं छोड़ा और इक कर्ण का दुर्भाग्य तो देखिये कि शापों का बोच उठा कर उन्होंने अपने इस अंतिम युद्ध में पांड़ों का सामना भी किया तो काटों के रत पर सवार होकर और जब रत के पहिये को धरा ने जकड लिया तो उसे निकालने का प्रयाज भी महारथी कर्ण ने किया जबकि उनका सार्थी शल्य अपने स्थान पर बैठ कर उनकी विवश्टा को देखता रहा और अंत में ये महान युद्धा नियती के चक्र में फसकर इस दुनिया से व विवश्टा हो गया